Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Delhi Police Constable के लिए जो लास्ट ईयर का पेपर है वो लेकर के आया हूं, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं Delhi Police Constable के फॉर्म जो है वो online हो चुके हैं और इसका जो एग्जाम है वो 27 से 14 दिसंबर के बीच होगा, यानी कि 27 नवंबर से 14 दिसंबर के बीच होगा, है ना। यानी कि पा-, आपके पास लगभग 3-4 महीने का समय है, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप तैयारी करने से पहले ये जान लीजिए कि एग्जाम पिछली बार कैसा आया था और वही पैटर्न बिल्कुल हूबहू इस बार भी आएगा। तो इसलिए आप पहले जीके के क्वेश्चंस को देख लो, क्योंकि जीके की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आपकी Delhi Police Constable के एग्जाम में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज मैं जीके के सारे क्वेश्चंस कवर करूंगा, पूरे 50 क्वेश्चंस के किस तरीके से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अल्पाधिकार की परिभाषा के सर्वाधिक निकट है? तो कौन सा है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सिगरेट उद्योग। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण प्रतियोगिता की आवश्यक शर्तें क्या हैं? पूर्ण प्रतियोगिता की आवश्यक शर्तों में से कौन सी एक है कि किसी एक समय में एक जैसे सामानों के लिए एक समान मूल्य। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। कौन सी एजेंसी म्यूचुअल फंड के लिए एक विनियामक की भांति कार्य करती है? तो कौन सी एजेंसी? तो सही आंसर हो जाएगा सेबी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। Next question, Imperial Bank of India की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो देखो, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की जो स्थापना है ये 1921 में की गई थी और आगे चल करके यही बैंक 1955 में एसबीआई बैंक बन गया। क्या बन गया? SBI bank. तो ये आपको पता होना चाहिए। कई बार तो यही पूछ लिया जाता है कि एसबीआई बैंक को पहले किस नाम से जाना जाता था? इंपीरियल बैंक के नाम से। 1955 में एसबीआई बैंक बन गया, ये समझ गए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवस्थापिका का कार्य नहीं है? कौन सा व्यवस्थापिका का कार्य नहीं है? तो बजट बनाना, ये व्यवस्थापिका का कार्य नहीं है। बजट बनाना ये वित्त मंत्रालय का काम है, व्यवस्थापिका का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामाजिक समझौता सिद्धांत के प्रेरणता, प्रेरणादाता कौन थे? सामाजिक समझौता सिद्धांत के प्रेरणा हॉब्स, लॉक, रूसो, ये सभी थे। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई थी? किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो कौन सा संविधान संशोधन था? तो वह था आपका 69वां संविधान संशोधन के तहत दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई थी। अगर अनुच्छेद की बात करें तो 239 का ए था, ठीक है। और अगर हम बात करें कि ये संविधान संशोधन कब हुआ था, तो 1991 में हुआ था। ये बहुत डेट आपसे पूछी जाती है, तो इसको जरूर से याद कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 368 किससे संबंधित है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि संविधान संशोधन से संबंधित है आर्टिकल 368, संविधान संशोधन की संसद शक्ति। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के कौन सा हड़प्पाई स्थल हरियाणा में स्थित है? तो हरियाणा में कौन सा हड़प्पाई स्थल स्थित है? तो राखीगढ़ी। राखीगढ़ी जो है ये कहाँ पर स्थित है, जल्दी बताओ। तो राखीगढ़ी हड़प्पा में हरियाणा में स्थित है, ये हड़प्पाई स्थल है। और दिल्ली के हौज खास क्षेत्र में चार मीनार किसके द्वारा बनवाई गई थी? हौज खास क्षेत्र में चोर मीनार लिखी हुई है, जो भी हो, तो ये किसने बनवाई थी? तो ये बनवाई थी आपकी अलाउद्दीन खिलजी ने। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना? तो किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में? तो ये स्वदेशी आंदोलन में बना था। किस आंदोलन में? स्वदेशी आंदोलन में। चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान दिल्ली सल्तनत की अल्प अल्पकालीन राजधानी थी? कौन सा था स्थान दिल्ली सल्तनत की अल्पकालिक राजधानी थी? तो सही आंसर हो जाएगा देव देवगिरी। और ये किसके समय में थी? एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक के समय में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो अढ़ाई जून का जो झोपड़ा है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? राजस्थान के अजमेर में। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। योसंग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? योसंग त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो योसंग त्योहार जो है ये मणिपुर में मनाया जाता है। कहाँ पर? मणिपुर में। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। कश्मीर की पूर्वी सीमा को क्या कहते हैं? तो कश्मीर की पूर्वी सीमा को हम लद्दाख क्षेत्र कहते हैं। लेकिन भैया अब ये क्वेश्चंस तो हटा ही दो, क्यों? क्योंकि लद्दाख भी एक यूटी बन चुका है, तो इसलिए हाँ अब ये कह सकते हैं कि कश्मीर की पूर्वी सीमा को लद्दाख क्षेत्र तो कहते हैं, लेकिन वो भी एक यूटी है। जलपाईगुड़ी किस नदी के किनारे स्थित है? जलपाईगुड़ी जो है वो एक जिले का नाम है, पश्चिम बंगाल का जिला है जलपाईगुड़ी, ठीक है ना। तो ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये तीस्ता नदी के किनारे स्थित है। कहाँ पर? तीस्ता नदी के किनारे स्थित है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा भौगोलिक लक्षण सिंधु और गंगा नदी की घाटियों के बीच जल विभाजक की भांति कार्य करता है? तो कौन सा सिंधु आ, कौन सा भौतिक लक्षण है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका अरावली रिज, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो कि वेरन आइसलैंड कहाँ पर स्थित है? वेरन ज्वालामुखी है वो भी भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, वो किस आइसलैंड में स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा अंडमान द्वीप समूह में, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। वर्तमान में विश्व के कपास निर्यातक देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत में का स्थान है आपका दूसरा, और पहले पे वही है कौन? चीन, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा क्षेत्र अपनी वर्षा का अधिकांश भाग उत्तर पूर्वी मानसून से प्राप्त करता है? तो कौन सा क्षेत्र है? तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा कोरोमंडल और राय, रायल सीमा, यानी कि चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि जब एक गतिशील पिंड की गति दुगुनी कर दी जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा पर क्या परिवर्तन होगा? तो गतिज ऊर्जा का अगर आप काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला याद है, के बराबर में half M V square, V की वैल्यू यहाँ पर दी है कितनी, कि ये कह रहे हैं इसको दोगुना कर दो, कितना कर दो, दो दोगुना, तो टू we कर दोगे, स्क्वायर कर दोगे तो दो का दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार। तो जो आपकी गतिज ऊर्जा है वो कितनी हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो ये इस तरीके के बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता सबसे अधिक होती है? निम्नलिखित में से किसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता सबकी अधिक, सबसे अधिक होती है? तो जल की। किसकी होती है दोस्तों? जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता सबसे अधिक होती है। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तापमान को किसी विशिष्ट डिग्री में व्यवस्थित करने के लिए प्रयुक्त होने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा उसको कहते हैं हम थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट का क्या आपका काम क्या है? तापमान, तापमान को नियंत्रण करना। ठीक है, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के मनुष्य के नाखून बने होते हैं किसके? नाखून हुए, बाल हुए, किसके बने होते हैं? तो ये जो बने होते हैं ये कैरोटीन के बने होते हैं। किसके दोस्तों? कैरोटीन के। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कौन सी धमनी मानव शरीर में ऑक्सीजन युक्त रक्त का परिवहन करती है? तो कौन सी धमनी है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका पल्मोनरी आर्टरी, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। हरे पालक में प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? देखो पालक में अगर आपको देखने को मिलेगा मोस्टली आयरन देखने को मिलेगा। अब आयरन आपके हो गए ऑप्शंस में नहीं दिया, तो आपको पोषक तत्व सारे देखने को मिलेंगे, vitamin A, vitamin B, vitamin C, ये सभी देखने को मिलेंगे। कैल्शियम को छोड़ के मोस्टली आपको देखने को मिलते हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट। कौन से हाइड्रोकार्बन एलपीजी के मुख्य घटक हैं? तो कौन से हाइड्रोकार्बन एलपीजी के मुख्य घटक हैं? तो सही आंसर हो जाएगा आपका प्रोपेन और ब्यूटेन, यानी कि इस क्वेश्चन का कौन सा दूसरा ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से गैलेना के नाम से जाना जाता है? किसको हम गैलेना के नाम से जानते हैं? तो आप सभी लोग जानते हैं कि लेड सल्फाइड को हम गैलेना के नाम से जानते हैं। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक मैनग्रोव वनस्पति है? जल्दी बताओ, निम्नलिखित में से कौन सी एक मैनग्रोव वनस्पति है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा, जो सॉल्ट क्षेत्र होते हैं वहां पर जो वनस्पति उगती है उनको मैनग्रोव वनस्पति कहते हैं। तो कौन सी वनस्पति वनस्पति जो है वो मैनग्रोव वनस्पति है? तो राइजोफोरा। तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु गुणवत्ता सूचकांक क्या है? वायु गुणवत्ता सूचकांक क्या है? तो वायु गुणवत्ता सूचकांक जो है ये वायु की गुणवत्ता दर्शाने वाला एक पैमाना है। क्या है? वायु की गुणवत्ता दर्शाने वाला पैमाना। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में, में बेंथिक क्षेत्र पाया जाता है? निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में बेंथिक क्षेत्र पाया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा जल पारिस्थितिकी तंत्र। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। कौन सा? तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अब देखो यहाँ से अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ 67, देखो 2017 की करंट अफेयर्स है, यानी कि अब ये जो आपके क्वेश्चंस करवाए मैंने करवाए 31 के आसपास, ये भी 2017 की सारी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हैं। देखो 2017 की करंट अफेयर्स। अब मुझे अगर कुछ नहीं है पढ़ाने में, मैं तो आपको पढ़ा दूं, लेकिन ये करंट अफेयर्स आपके काम की नहीं है अभी। क्यों? क्योंकि मैंने तो लास्ट ईयर का पेपर आपको सॉल्व करवाने था, तो यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ बता दी कि जीके आप लोगों को कहाँ से देखने को मिलेगी। आपको दे, आपने देखा होगा साइंस के भी आपके 7 से 8 क्वेश्चंस आए, ठीक है। उसके बाद करंट अफेयर्स के तो बीस, 20 क्वेश्चंस मान के ही चलो, तो करंट अफेयर्स की अलग से सीरीज में चलाने वाला हूँ Delhi Police Constable के लिए। उसके बाद अगर आप देखोगे तो हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिले, ज्योग्राफी के भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिले, ठीक है ना। तो इस तरीके से ओवरऑल देखा जाए तो जीके से अच्छे खासे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो यही मेरा मकसद था कि आप लोगों को एक बार दिखा दूं, आप लोगों का सामना करवा दूं पिछले ईयर के पेपर से कि किस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों यही बताना था। ये जो आपकी वीडियो है छः बजे अपलोड की जा रही है, छः बजे मोस्टली मैथ और यूपी जीके की वीडियो जिनको मिलती थी यूपी jail Warder के लिए, बच्चों एक दो दिन रुक जाओ, आप लोगों के लिए अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग क्लास एक बार मैं शेड्यूल कर दूं, फिर सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। आप लोग हमारे चैनल के बाद साथ बने रहिए। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।